जय हिंद दोस्तों। तो देखिए EWS आरक्षण पर सुप्रीम कोर्ट की मुहर, पाँच में से तीन जजों ने यहाँ पर इसके समर्थन में फैसला सुनाया है। अब यहाँ देखिए, केंद्र सरकार ने संविधान में संशोधन कर सामान्य वर्ग के आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए यहाँ पर 10 फीसदी आरक्षण का प्रावधान किया था। इसे सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने आज बड़ा फैसला सुनाते हुए EWS आरक्षण को बरकरार रखा है और पाँच जजों की बेंच में से तीन जजों ने सामान्य वर्ग के आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को यहाँ पर दस फीसदी आरक्षण का जो प्रावधान है उसे यहाँ पर सही ठहराया है। अब यहाँ देखिए, इसके बारे में कुछ और चीज़ें हैं वो भी आपको जानना बहुत ज़रूरी है। सुप्रीम कोर्ट ने सामान्य वर्ग के आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को दस फीसदी आरक्षण के प्रावधान को बरकरार रखा है। पाँच जजों की बेंच में से तीन जजों ने 103 नंबर का जो हमारा संविधान संशोधन अधिनियम था जो कि 2019 में किया गया था उसे सही माना है और यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में इसे मोदी सरकार की बड़ी जीत माना जा रहा है। दरअसल केंद्र सरकार ने संविधान में संशोधन कर सामान्य वर्ग के आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के लिए दस फीसदी आरक्षण का प्रावधान किया था। आरक्षण का प्रावधान करने वाले 103वें संविधान संशोधन को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी और पाँच जजों की बेंच में से तीन जजों ने, जिसमें कि यहाँ पर जस्टिस दिनेश माहेश्वरी, जस्टिस बेला त्रिवेदी और जस्टिस जेबी पारदीवाला ने EWS आरक्षण के समर्थन में फैसला सुनाया, जबकि chief justice U U Lalit और यहाँ पर जस्टिस रविंद्र भट्ट ने यहाँ पर EWS आरक्षण पर अपनी सहमति जताई है। अब यहाँ पर देखिए, जैसा कि आपको पता है कि अगर आपकी सालाना आय जो है यहाँ पर आठ लाख से कम होती है तो यहाँ पर आठ लाख से कम पर आपको जो है यहाँ पर EWS का यहाँ पर जो है आरक्षण का फ़ायदा मिलेगा अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो। तो ये पूरा का पूरा मामला था। और यहाँ पर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।